Hello friends, welcome to newoxford education. आज हम आप लोग के लिए अड़सठवीं BPSC में कुछ हार्ड क्वेश्चन आएंगे, जिसके बारे में अतुल प्रसाद जी यानी BPSC के चेयरमैन भी ट्वीट किया था कि कुछ क्वेश्चन हार्ड होंगे। तो इसी हिसाब से हम कुछ क्वेश्चन हार्ड क्वेश्चन को लेकर आए हैं। तो आप इसको देखिए बनाकर कि आपको कितना क्वेश्चन सही होता है। यह क्वेश्चन इसमें 25 है, यानी 25 क्वेश्चन है। आप देखिए 25 में आपको कितना सही होता है। इसी तरह से हम फिर अगले वीडियो में कुछ क्वेश्चन को लेकर आएंगे। तो कुछ हार्ड है, आप देखिए इसमें आपको कितना सही होता है। इससे आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस लेवल का है। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि चंपारण सत्याग्रह के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है। वन है कि चंपारण क्षेत्र में बागान मालिकों के विरोध में असंतोष और आंदोलन की लंबी परंपरा रही थी, यह बिल्कुल सही है। टू है कि महात्मा गांधी के द्वारा चंपारण के खेतिहारों की शिकायतों को पूरे भारत में प्रचार मिला, यह भी सही है। थर्ड है कि चंपारण के खेतिहरों ने चीन, चीनी पर अत्यधिक करारोपण का विरोध किया, यह नहीं किया था। थ्री गलत है, यानी इसका आंसर हो जाएगा वन एंड टू ओनली, यानी ऑप्शन बी हो जाएंगे वन एंड टू, केवल वन एंड टू। तो इसी तरह से क्वेश्चन आपको हो सकता है इस पर BPSC में देखने को मिले। सेकंड क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी ने वांछित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए भूख हड़ताल की अपनी पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ और कब किया था? तो यह किया था अहमदाबाद मिल हड़ताल में वर्ष 1918 ईस्वी में, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं question number third. Question number third है, यहाँ देखिए आप इसके नंबर पर नहीं जाएंगे क्योंकि आपका नंबर कहीं कहीं मिल सकता है, लेकिन रेगुलर क्वेश्चन देखिए, जैसे वन हुआ, टू हुआ, ये थर्ड हुआ, यहाँ भले फोर लिखा हुआ उस पर ध्यान नहीं दीजिए। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा चंपारण सत्याग्रह का अति महत्वपूर्ण पहलू है? ऑप्शन ए है राष्ट्रीय आंदोलन में अखिल भारतीय स्तर पर अधिवक्ताओं, विद्यार्थियों और महिलाओं की सक्रिय भागीदारी। बी है कि राष्ट्रीय आंदोलन में भारत के दलित और आदिवासी समुदाय की सक्रिय भागीदारी। सी है कि भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में किसान असंतोष का सम्मिलित होना। तो यही होगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए विकल्पों में कौन सा विकल्प भारत में रह रहे सभी व्यक्ति यानी नागरिक और गैर नागरिक के संबंध रखता है, यानी कौन सा अधिकार है, यानी कौन सा अनुच्छेद है जो नागरिक और गैर नागरिक दोनों को प्राप्त है। तो ध्यान रखिएगा जो केवल भारतीयों को मिलता है वो है पंद्रह अनुच्छेद, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस।
ये पांच अनुच्छेद है जो सिर्फ केवल भारतीयों को प्राप्त है, मौलिक अधिकार जो केवल भारतीयों को प्राप्त है, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस। तो यहाँ कह रहा है आपको कि दोनों, तो आप देख लीजिए जिस ऑप्शन में पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस नहीं है वही इसका आंसर होगा, क्योंकि बात कर रहा है यहाँ पर नागरिक और गैर नागरिक दोनों के लिए। तो ऑप्शन ए तो ऐसे भी हो, नहीं होगा क्योंकि इसमें पंद्रह सोलह इंक्लूड है। बी है उनतीस तीस, यह भी नहीं होगा क्योंकि ये केवल भारतीयों को मिला है। तीन है बीस इक्कीस बाईस, तो इसमें देखिए बीस इक्कीस बाईस कहीं नहीं है, यानी तीन जो है ये भी होगा। फोर में है तेईस चौबीस छब्बीस, यह भी होगा, यानी तीन और चार इसका आंसर हो जाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर डी केवल थ्री एंड फोर। यदि आपको यह क्वेश्चन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यह है कि अठारह से अठारह सौ अठहत्तर के वर्नाकुलर प्रेस एक्ट यानी प्रेस अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वन है, यह अधिनियम भारतीय भाषाओं में प्रकाशित होने वाला समाचार पत्रों के खिलाफ था, ये बिल्कुल सही है। टू है कि इस अधिनियम का उद्देश्य राजद्रोह सामग्री के मुद्रण और परिसंचरण को नियंत्रित करना था। थ्री है कि इसमें मजिस्ट्रेट की कार्रवाई को अंतिम माना जाता था, जिसके विरुद्ध न्यायालय में कोई अपील नहीं किया जा सकती थी। तीनों स्टेटमेंट सही है, इसका आंसर हो जाएगा option D one two and three. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में कोई विधेयक रेफर किया जाता है तो इसे किसके द्वारा पारित किया जाना होता है? ऑप्शन ए है उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों का साधारण बहुमत, बी है उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों का तीन चौथाई, थ्री है संसदों का दो तिहाई और डी है संसदनों का पूर्ण बहुमत। देखिए यह क्वेश्चन यूपीएससी 2015 में पूछ चुके हैं, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों का साधारण बहुमत। तो ध्यान रखिएगा जो संयुक्त अधिवेशन से पारित होते हैं बिल वह साधारण बहुमत से होते हैं, न कि विशेष बहुमत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय नेशनल कांग्रेस यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर कौन सा सही है? वन है कि आईएनसी यानी भारतीय नेशनल कांग्रेस का गठन अठारह सौ पचासी में मुंबई में हुआ था, ये बिल्कुल सही है। टू है कि आईएनसी की प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे, डब्ल्यू सी बनर्जी थे, यह भी सही है, यानी इसका आंसर हो जाएगा option C one and two दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की गुटनिरपेक्ष की नीति पर चलने एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में पंचशील सिद्धांत को आधार बनाने जैसी अभिव्यक्तियां संविधान के किस अनुच्छेद के प्रति राज्य की प्रतिबिंबित करता है को दर्शाता है? यह है अनुच्छेद 51। 51 में दिया है अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं समझौता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किसी राज्य के विधानसभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह देखिए यूपीएससी 2019 में पूछ चुके हैं। वर्ष के प्रथम सत्र के प्रारंभ में राज्यपाल सदन के सदस्यों के लिए रूढ़िगत संबोधित करता है। टू है कि जब किसी विशिष्ट विषय पर राज्य विधानसभा के पास कोई नियम नहीं होता है तो उस विषय पर वह लोकसभा के नियम का पालन करता है। वह लोकसभा के नियम का पालन करता है। तो वन तो सही है लेकिन टू गलत है। लोकसभा के नियम का नहीं होगा, या यहाँ होना चाहिए संसद के नियम का, क्योंकि कोई भी नियम लोकसभा अकेले नहीं बनाते हैं, इसमें राज्यसभा और लोकसभा दोनों मिलकर बनाते हैं, यानी इसका ऑप्शन टू जो है वो गलत है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर लोकसभा दिया इसीलिए गलत है, यहाँ पर होना चाहिए संसद। तो इसका आंसर होगा केवल वन, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूरत विभाजन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वन है कि गोखले की अध्यक्षता में वाले आईएनसी यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में नरमपंथियों, उदारवादी या गरमपंथी उग्रवादियों के बीच मतभेद प्रकट हुए। टू है कि नरमपंथी परिषदों के बहिष्कार को पूर्ण विरोध में थे। थ्री है कि वर्ष 1906 में कलकत्ता में स्वराज को यानी राष्ट्रीय कांग्रेस का लक्ष्य घोषित किया गया। वर्ष 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में स्वराज को लक्ष्य घोषित किया। देखिए वन भी सही है, टू भी सही है, थ्री भी सही है, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वन टू थ्री। अब यहाँ पर कोई बोल सकता है कि सर कि कांग्रेस का विभाजन हुआ था 1907 में सूरत अधिवेशन में, तो यहाँ कह रहा है जबकि वहाँ पर अध्यक्षता अध्यक्षता किया था रास बिहारी बोस, यहाँ पर कह रहा है कि गोखले की अध्यक्षता में, तो ये हुआ था पहले सूरत अधिवेशन से ये पहले हुआ था, यहीं पर वो मतभेद प्रकट हुआ था जो आते आते 1907 में ये बिखर गया। तो ये बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये सभी क्वेश्चन बहुत ही अच्छे हैं या थोड़ा हार्ड लेवल का क्वेश्चन है तो उसको बनाइए और सही से, क्योंकि इसको इसी तरह का क्वेश्चन हो सकता है आपको इस बार bpsc में आ जाए, क्योंकि अतुल प्रसाद सर ने भी ट्वीट किए थे कि कुछ क्वेश्चन डिफिकल्ट आएंगे अड़सठवीं bpsc में, इसीलिए हम कुछ क्वेश्चन अब हार्ड लेकर आए हैं आपके सामने। देखते हैं है कि भारत में अविश्वास प्रस्ताव के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
वन है कि भारतीय संविधान में किसी अविश्वास प्रस्ताव का उल्लेख नहीं है। सेकंड है कि अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही पुनर्स्थापित किया जा सकता है। ये दोनों सही है, वन एंड टू दोनों सही है। इसका आंसर हो जाएगा option C, one and two दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह मैचिंग का क्वेश्चन है। एक साइड दिया है अनुच्छेद और एक साइड दिया है मूल अधिकार। तो अनुच्छेद उन्नीस है ये में, तो इसका हो जाएगा आपका अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। बी में है यानी अनुच्छेद बाईस, तो अनुच्छेद बाईस है ये कहता है कुछ दशाओं में गिरफ्तार और निषेध से संरक्षण, यानी बी का वन हो जाएंगे। फिर अनुच्छेद बीस, तो यह है आपका अपराध के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण। और अनुच्छेद इक्कीस है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, यानी हो जाएगा आपका ए का हो गया टू, बी का वन, यानी two one two one three four, two one three four, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे two one three four. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वन है कि यह अठारह सौ पचासी में बॉम्बे में हुआ था, ये बिल्कुल सही है। सेकेंड है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का समकालीन अधिवेशन होने के कारण सुरेंद्र नाथ बनर्जी इस अधिवेशन में उपस्थित नहीं हो पाए थे। ये दोनों सही है, वन एंड टू, यानी इसका हो जाएगा option C, one and two दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति की अभिभाषण, राष्ट्रपति के अभिभाषण से अभिप्राय है, यानी राष्ट्रपति के अभिभाषण से क्या अभिप्राय है। ऑप्शन ए है कि राष्ट्रपति द्वारा गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्र को संबोधित किया जाना। बी है कि राष्ट्रपति द्वारा संसद के सत्र की शुरुआत के अवसर पर दोनों सदनों को संयुक्त रूप से संबोधित किया जाना। सी है कि राष्ट्रपति द्वारा मूल अधिकार के निलंबन की घोषणा किया जाना। और डी है राष्ट्रपति द्वारा अपने शपथ ग्रहण समारोह में भाषण दिया जाना। तो आपको बताना है कि राष्ट्रपति के अभिभाषण इसमें से किसो किसे कहा जाता है। यह होगा ऑप्शन बी, राष्ट्रपति द्वारा संसद के सत्र की शुरुआत के अवसर पर दोनों सदनों को संयुक्त रूप से संबोधित किया जाना, इसे ही कहते हैं राष्ट्रपति के अभिभाषण। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किनको विधि के शासन के प्रमुख लक्षणों के रूप में माना जाएगा। ऑप्शन ए है शक्तियों का परिसीमन, बी है विधि के समक्ष समानता, थ्री है सरकार के प्रति जन उत्तरदायित्व और फोर है कि स्वतंत्रता और नागरिक अधिकार। इन सब आपको बताना है कि विधि के शासन के विधि के शासन के प्रमुख रूप में लक्षणों को कौन इसमें निरूपित करता है। तो वन सही है, टू भी सही है, थ्री गलत है, फोर सही है, यानी वन टू फोर हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे, केवल one two and four. Next question देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद सिर्फ भारतीय नागरिकों को प्राप्त अधिकार से संबंध रखते हैं। अब इससे पहले बता चुके थे आपको कि अनुच्छेद याद रखिएगा पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, कौन सा है? पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये पांच अनुच्छेद है जो केवल भारतीयों यानी केवल नागरिकों को प्राप्त है। इसमें देख लीजिए किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन सी में, ऑप्शन ए में है पंद्रह, सोलह और उन्नीस, उनतीस, तीस, तो तीन में है उनतीस, तीस, बी में है सत्रह, उनतीस, तो सत्रह तो है नहीं, और डी में है उन्नीस, इकतीस, इकतीस नहीं है, तो इसका आंसर होगा केवल one and three, option A हो जाएंगे, केवल वन एंड थ्री। तो आप याद कर लीजिए पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, यह केवल नागरिकों को प्राप्त अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसने देसी शिल्पकारों के कौशल तथा उद्योगों को पुनर्जीवित करने में योगदान किया। सेकेंड है कि स्वदेशी आंदोलन के एक अवयव के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना हुई थी। वन एंड टू दोनों सही है, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित विशेषताओं किस ब्रिटिश भू राजस्व व्यवस्था को से संबंधित थी। वन है कि इसे मद्रास, बॉम्बे के कुछ हिस्से, पूर्वी बंगाल और असम के कुर्क में लागू किया गया। सेकेंड है कि रैयत को भूमि का मालिकाना हक दिया जाना। थर्ड है सामुदायिक संपत्ति को राज्य के नियंत्रण में किया जाना। ये तीनों जो विशेषता है यह किस व्यवस्था के विशेषता थी? तो यह है रैयतवारी व्यवस्था, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वन है कि वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को अंतिम रूप से पराजित किया, यह गलत है। वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को नहीं फ्रांसीसी को पराजित किया था। सेकेंड है कि वेधारा के युद्ध में डचों ने बंगाल में फ्रांसीसी को हराया था, यह गलत है। बेधारा के युद्ध में डचों नहीं अंग्रेजों ने डचों को हराया था, यानी दोनों गलत है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, न तो वन न ही टू, यानी दोनों गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी के बंगाल विजय में किन कारकों ने योगदान दिया। वन है कि बंगाल के नवाबों का बाहरी दुनिया के प्रति अज्ञानता, बिल्कुल सही है। टू है कि बंगाल की कमजोर सैन्य शक्ति, बिल्कुल सही है। थ्री है प्रशासनिक भ्रष्टाचार, यह भी सही है। फोर है बंगालों का नैतिक रूप से, नवाबों को नैतिक रूप से पतित होना, यह गलत है। यानी one two and three, option C हो जाएंगे, केवल one two and three. Next, next question देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको मिलान करना है। इसे दिया संधिया और उससे दिया पक्ष कुछ संधि, यानी सूरत की संधि, ईस्ट इंडिया कंपनी और रघुराव नाथ राव, बिल्कुल सही है। फिर है इलाहाबाद की संधि, ईस्ट इंडिया कंपनी और शाह आलम द्वितीय और अवध के नवाब, यह भी सही है, वन सही है, टू सही है। थ्री है श्रीरंगपट्टनम की संधि, ईस्ट इंडिया कंपनी और हैदर अली, यह गलत है। श्रीरंगपट्टनम की संधि ईस्ट इंडिया कंपनी और हैदर अली के बीच में नहीं हुआ था, यह टीपू सुल्तान के बीच में हुआ था, यानी थ्री गलत है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, केवल वन एंड टू। आगे देखते हैं क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ यहाँ पर विद्रोह दिया और उसको आपको देखना है कौन सा सही है। संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन से छप्पन बिल्कुल सही है। मुंडा विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे, मुंडा विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे यह भी सही है। फिर है ताना भगत आंदोलन उन्नीस सौ चौदह, यह भी सही है, यानी इसका आंसर हो जाएगा option D one two and three. Next question है कि विभिन्न प्रकार के मृदाओं यानी मिट्टियों की जल धारण क्षमता का घटता हुआ क्रम है, यानी जल धारण करने की क्षमता सबसे अधिक किसमें है, उसके बाद किसमें है, तो इसका होगा ऑप्शन ए हो जाएंगे, मृत्तिका से कम होगा गाद में, सबसे कम होगा बालू में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मृदा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है। ऑप्शन ए है कि जलोढ़ मृदाएं नाइट्रोजन से समृद्ध होती है। टू है कि काली मृदाएं लोहे और चूने से समृद्ध होती है परंतु नाइट्रोजन हीन होती है। फिर है कि लेटराइट मृदाएं, लेटराइट मृदाएं लोहे और एल्युमिनियम से समृद्ध होती है परंतु, परंतु नाइट्रोजन और पोटेशियम से हीन होती है। तो थ्री तो बिल्कुल सही है, टू भी सही है, लेकिन वन गलत है, यानी इसका आंसर हो जाएगा केवल two and three, option number B हो जाएंगे, केवल two and three. Next question है कि भारत में मृदा अपक्षय समस्या निम्न से किससे संबंधित है। यह क्वेश्चन आपका यूपीएससी 2014 में आ चुके हैं, पूछ चुका है। ऑप्शन ए है वेदिका कृषि, फिर है टू वनोन्मूलन, थ्री है उष्णकटिबंधीय जलवायु। तो इसका आंसर होगा केवल टू, ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। थैंक यू, धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ यानी 25 क्वेश्चन आपको थोड़ा डिफिकल्ट लेवल को लेकर आएंगे जो आपको अड़सठवीं BPSC में कुछ हेल्प कर सकेंगे। थैंक यू, धन्यवाद।